Hello friends, welcome to Jai Govind official. मैं हूं जय गोविंद, स्वागत है आप सभी का। और अब तक हमने excel Introduction का दो पार्ट देख लिया है, जिसमें मैंने आपको एक थ्योरी पार्ट कराया था और दूसरे में हमने इंट्रोडक्शन में फर्स्ट पार्ट में होम टैब का सारे टूल्स का यूज देखा था। आज के वीडियो में हम Insert Tab और Page Layout Tab पढ़ने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या नया हमारे पास होने वाला है। जैसा कि हम देखेंगे तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे 50% टूल्स जो है वो सेम रहने वाले जो हमने एम एस वर्ड में पढ़ा था। तो जो नए टूल्स हैं मैं बस उसका यूज बताऊंगा, पुराने वाले का एम एस वर्ड के वीडियो में जाकर के देख सकते हैं। तो सब सिंपली सबसे पहले हम चलते हैं Page Layout Tab के अंदर। अब पेज लेआउट जो है इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास Themes है। जैसा कि हम एम एस वर्ड में डिजाइन टैब अलग से पढ़े थे, डिजाइन का हमने यूज देखा था कि हम पेज को कलर वगैरह करने के लिए करते हैं, टेक्स्ट में चेंजेस लाना होता है तो वो डिजाइन से करते थे। तो यहाँ पे वो डिजाइन का काम हमें पेज लेआउट के अंदर में ही मिल जाता है, जहाँ से हम excel के थीम को चेंज कर सकते हैं। जिस तरीके से excel का थीम रखना चाहें वो सारा थीम हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि बैकग्राउंड में जो भी हमारे पास डेटा है वो चेंज हो रहा है। तो जैसा थीम हम यहाँ से लगाना चाहें वो थीम यहाँ से चेंज करेंगे, हमारे डेटा का कलर जो है वो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। तो यहाँ से हम कोई सेलेक्ट कर लेते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे आपको कलर्स भी दिए हैं, फॉन्ट स्टाइल दिया है, तो जैसा आप रखना चाहें वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास Page Setup Group है, जहाँ पे आपको मार्जिन है कि excel में आप जितना मार्जिन छोड़ना चाहते हैं। अब अभी तो अगर सिंपली हम बात करें तो यहाँ पे हमें बहुत सारे सेल दिख रहे हैं, लेकिन अगर हम इसे एक पार्टिकुलर पेज साइज दे देते हैं या फिर जैसे हम इसे प्रिंट करेंगे तो प्रिंट के समय में हमें अलग अलग पेज पे डेटा नजर आएगा कि एक पेज के हमारे अंदर कितने डेटा प्रिंट होने वाले हैं। तो यहाँ से हमने साइज सेलेक्ट किया, जैसा मार्जिन रखना चाहते हैं वो मार्जिन को सेलेक्ट करेंगे और फिर जैसा ओरिएंटेशन रखना चाहते हैं, हमें किस तरीके से डेटा को प्रिंट कराना है वो सारा यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे पेज सेटअप आपको यहाँ से देते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एक प्रिंट एरिया भी नजर आता है कि excel में आपको प्रिंट एरिया कितना सेट करना है। आप पेज पे प्रिंट लेना चाहते हैं तो सपोज करते हैं कि हमने बस इतने दूर के ही एरिया को प्रिंट करना है, तो हम उस एरिया को सेलेक्ट करके प्रिंट एरिया के रूप में सेव कर लेंगे। यहाँ से हम जाएंगे और इसे सेट प्रिंट एरिया कर लेंगे। तो अब हमारा प्रिंटिंग के समय इतना ही एरिया प्रिंट होगा, बाकी नीचे अगर हम कोई भी टेक्स्ट लिखते हैं तो वो प्रिंट में नहीं आएगा। अगला अगर हमें यहाँ से ब्रेक लेना है तो इसमें भी हम ब्रेक ले सकते हैं। और तो आप देख सकते हैं जैसे ब्रेक पे क्लिक किया यहाँ पे एक लाइन आ गई कि हमारा यहाँ से जो है वो ब्रेक हो चुका है। इस ब्रेक को अगर रिमूव करना है तो यहाँ से हम रिमूव भी कर सकते हैं। अगला हमारे पास बैकग्राउंड है। excel के अंदर में अगर हमें बैकग्राउंड लगाना है तो यहाँ सिंपली हम बैकग्राउंड में जाएंगे और जैसा पिक्चर हमें इंसर्ट करना है बैकग्राउंड के अंदर उस तरीके के पिक्चर को हम इंसर्ट कर लेंगे। जो भी हमें बैकग्राउंड में पिक्चर लगानी है वो पिक्चर को सेलेक्ट करेंगे तो सारे सेल के अंदर में वो पिक्चर ऑटोमेटिक आ जाएगा, जिससे कि हमारा जो डेटा है देखने में सुंदर लगेगा।
यहाँ पे हम कोई पिक्चर को ले लेते हैं और पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट करा लेते हैं। आज का जो हमारा पोस्टर है उसे हम इससे ले लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे में जो है वो सारा जो भी पिक्चर था वो इंसर्ट हो चुका है और वो पूरे सेल में ऑटोमेटिक जितना साइज है पिक्चर का वो खुद से डिवाइड हो गया और सारे सेल के पीछे में आ गया। यहाँ पे हमने टेबल का फॉर्मेटिंग किया इसलिए वो नजर आपको अच्छे से नहीं आ रहा, लेकिन आप इस साइड में देखेंगे तो आपको पूरे बैकग्राउंड में वो चीज नजर आ रहा है। तो इस तरीके से आप जो पिक्चर चाहें वो पिक्चर भी बैकग्राउंड में सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं प्रिंट टाइल्स। आपको जितने टाइल्स का प्रिंट लेना है वो सारा यहाँ से हम सेट कर सकते हैं। जो जो रो कॉलम को प्रिंट करना चाहते हैं वो सारा यहाँ से हम सेट कर सकते हैं और प्रिंट करा सकते हैं। साथ ही अगर आपको हेडर एंड फुटर इंसर्ट करना है तो यहाँ से आप हेडर एंड फुटर भी लिख सकते हैं। जितनी मार्जिन रखनी है, जितनी पेज का साइज रखना है, जिस तरीके से प्रिंट लेना है, वो सारा सेटिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। यानी कि जो भी मैंने अब तक आपको सेटिंग बताया वो सारे आप प्रिंट टाइल्स के अंदर में जा करके कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि पेज को आप किस कितना वाइड रखना चाहते हैं, कितने हाइट पर रखना चाहते हैं, वो सारा आप स्केल फिट कर सकते हैं यहाँ से। साथ में excel में अगर ग्रिड लाइन देखना है, रिमूव करना है तो यहाँ से आप उसे रिमूव करा सकते हैं। तो इस तरीके से आप ये आपको व्हाइट पेज नजर आएगा। और वापस से हमें ग्रिड लाइन चाहिए तो इसे हम रख सकते हैं। अगर ग्रिड लाइन को भी प्रिंट कराना है तो यहाँ पे हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो ग्रिड लाइन भी हमारे साथ में प्रिंट होंगे। और अगर इसे हम प्रिंट से हटा देते हैं तो ग्रिड लाइन प्रिंटिंग के समय नहीं आएंगे, वो बस आपको डेटा लिखते समय नजर आएंगे। अगर आपको हेडिंग देखना है तो हेडिंग को व्यू रखेंगे, हेडिंग नहीं देखना है तो उसे भी हम रिमूव कर लेंगे। और हेडिंग जो ए बी सी डी लिखा है इसे प्रिंट कराना चाहते हैं तो इसे भी हम प्रिंट सेलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से हमारा ये चीज आ जाएगा। नेक्स्ट Arrange Group है। अरेंज का काम मैंने आपको बताया था कि अगर हमारे पास दो तीन फोटो हैं तो जैसे कि पहले मैं दो तीन पिक्चर या फिर कोई शेप को इंसर्ट करा लेता हूँ ताकि ये समझाने में आसानी हो। तो यहाँ पे हम आते हैं इंसर्ट में और यहाँ से हम शेप्स को ड्रॉ कर लेते हैं। हमारे पास ये एक शेप हो गई। नेक्स्ट हम चलते हैं तो यहाँ से हमने एक सर्कल को इंसर्ट करा लिया। सर्कल का कलर हम जो है चेंज कर लेते हैं। और नेक्स्ट हमने एक और यहाँ से ले लेना है, एक तीसरा शेप हम ले लेते हैं और इसका कलर हम चेंज कर लेते हैं। तो अब हमारे पास तीन शेप है। वापस से पेज लेआउट में चलते हैं तो यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन नजर आ रहा है ब्रिंग फॉरवर्ड का। जैसे कि ये सबसे पीछे है, इसे सबसे आगे लाना है तो यहाँ से हम जाएंगे इंसर्ट के अंदर और यहाँ सॉरी पेज लेआउट में, और यहाँ पे आपको ब्रिंग फॉरवर्ड का ऑप्शन नजर आएगा। यहाँ से हम ब्रिंग टू फ्रंट करेंगे, ब्रिंग फॉरवर्ड करेंगे तो यह देख सकते हैं कि एक स्टेप के आगे आ गया। फिर से इसे हम दोबारा से करेंगे ब्रिंग फॉरवर्ड तो ये और आगे आएगा। इसी तरीके से सेट बैक का यूज करेंगे तो सेंड बैक करेंगे तो ये एक स्टेप पीछे जाएगा, दूसरी बार करेंगे तो ये दूसरे पिक्चर के पीछे जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नजर आएगा ब्रिंग टू फ्रंट, यानी इसे डायरेक्ट सबसे ऊपर लाना तो यहाँ से क्लिक करेंगे सबसे ऊपर आ जाएगा। सबसे पीछे भेजना है तो सेंड टू बैक कर देंगे, ये सारे पिक्चर के पीछे चला जाएगा। तो इस तरीके से जिस शेप को आप जहाँ पे भेजना चाहते हैं, जैसे इंसर्ट करना चाहते हैं, वो सारा काम कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास सिलेक्शन पेन है, इसे हम क्लिक करेंगे तो सारे हमें शेप्स यहाँ पे दिखाएंगे। अब जिस शेप को देखना है उसे हम देखेंगे, जिसे हाइड रखना है यहाँ से हम आई क्लोज करेंगे तो वो शेप हमारी हाइड हो जाएगी। वो शेप अभी भी यही है, बस हमें दिख नहीं रही है, उसके लिए वापस से क्लिक करेंगे तो वो शेप हमें दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से सिलेक्शन पेन का काम होता है। यहाँ पे अलाइनमेंट्स भी आपको दिए हैं, जो भी आपने टेक्स्ट शेप लिखा है उसका अलाइनमेंट कितना रखना है वो सारा आप यहाँ से कर सकते हैं। तो शेप्स को सेलेक्ट करेंगे और उसे अलाइन जिस तरीके से करना है वो सारा आप यहाँ से कर सकते हैं। तो I hope कि पेज लेआउट के अंदर में सारे टूल्स आप समझ गए हैं। नेक्स्ट अब चलते हैं हम इंसर्ट के अंदर। तो सबसे पहले मैं इन सारे शेप्स को डिलीट कर दूं, शेप्स का अब हमारे पास कोई काम नहीं है। अब हम इंसर्ट के अंदर आते हैं तो इंसर्ट में इलुस्ट्रेशन ग्रुप आपको पहले से पता है। इलुस्ट्रेशन ग्रुप का यूज हम किस लिए करते हैं, तो अगर हमें सेल के डेटा में पिक्चर इंसर्ट करानी है, स्क्रीनशॉट लेनी है या फिर किसी शेप्स को ड्रॉ करना है तो वो सारा काम हम यहाँ से करते हैं। यहाँ पे हमने अगला ग्रुप जो टेक्स्ट ग्रुप है इसके बारे में भी पढ़ा था कि टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कराना है, से डेटा में हमें हेडर एंड फुटर लगाना है कि हर एक पेज पे हेडर फुटर प्रिंट हो या फिर कोई वर्ड आर्ट चाहिए, ये सारा भी हमने पढ़ा हुआ था। साथ में इक्वेशन आते हैं तो यहाँ पे आपको इक्वेशन नजर आएंगे, जितने इक्वेशन एम एस वर्ड में हमने देखा था, जो जो सिंबल्स एम एस वर्ड में थे वो सारे आपको यहाँ भी मिलने वाले हैं। एक चीज हमने और पढ़ लिया है हाइपरलिंक। हाइपरलिंक का यूज भी हमने एम एस वर्ड के tutorial में पढ़ा था कि अगर हमें किसी टेक्स्ट को, किसी भी डेटा को लिंक करना है दूसरे डेटा के साथ तो उससे वो हम हाइपरलिंक के द्वारा कर सकते हैं। और हाइपरलिंक हमारा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों डेटा को लिंक करने का काम करता है। और नेक्स्ट हम आते हैं तो यहाँ पे excel में आपको कुछ नए नए चीज नजर आ रहे हैं, जैसे कि सबसे पहला चीज है यहाँ पे चार्ट्स। चार्ट्स का यूज क्या होता है। नेक्स्ट हमारे पास स्पार्कलाइन ग्रुप है और एक फिल्टर ग्रुप है। तो ये तीनों जो हैं excel के अंदर में हमें न्यू मिले हैं। इन सारे का हमें पढ़ना है कि क्या यूज करते हैं हम, इसका यूज किस तरीके से excel में होता है। और एक हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट है पाइवोट टेबल या पाइवोट चार्ट भी इसे हम कह सकते हैं। तो इनका यूज हम किस तरीके से करते हैं ये सारा कुछ हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाइवोट टेबल और पाइवोट चार्ट जो है इसका हम अलग सेपरेट लेक्चर देखेंगे और उसमें हम पाइवोट टेबल के बारे में समझेंगे। इस लेक्चर में पाइवोट टेबल को हम नहीं पढ़ेंगे। तो यहाँ पे सिंपली सबसे पहले हम टेबल में आते हैं। तो टेबल अगर हमें excel के अंदर में इंसर्ट कराना है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये हमने एक टेबल बना के रखा हुआ है, तो यहाँ पे हमारी ये सेलेक्ट हो गई। अगर हम मान लेते हैं कि यहाँ हमें एक दूसरी टेबल इंसर्ट करनी है तो इसे हम सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट में जाने के बाद यहाँ से हमें बस टेबल पे क्लिक कर लेना है। हम्म।
इसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे और जैसा टेबल इंसर्ट करना है यहाँ से हम सिंपली टेबल पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे तो ये हमारी टेबल के रूप में बनी हुई नजर आएगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये टेबल बन गई है, टेबल की फॉर्मेटिंग अलग है। इसे आप कोई फॉर्मेट भी देना चाहें तो डिजाइन में जाके इसके फॉर्मेट को भी चेंज कर सकते हैं। जिस तरीके का स्टाइल रखना चाहते हैं वो सारा आप चेंज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं इंसर्ट में, तो हमारे पास अगला जो है वो चार्ट्स का है और हम चार्ट्स पढ़ेंगे कि चार्ट्स का यूज क्या होता है। पहले इस टेबल को डिलीट कर देते हैं, इसका हमें कोई काम नहीं है। अब नेक्स्ट हम आते हैं चार्ट्स। तो जिस तरीके से यहाँ पे जो भी हमारे पास न्यूमेरिकल डेटा लिखे हुए हैं, इस न्यूमेरिकल डेटा को हम चाहते हैं चार्ट के रूप में दिखाना। जैसा कि आपने मैथ्स का बुक पढ़ा होगा तो मैथ्स के बुक में आप बहुत सारे डेटा को देखते हैं कि वो चार्ट के रूप में दिखाए जाते हैं। तो वो सारा चार्ट्स हम MS-Excel के अंदर में क्रिएट करते हैं। जैसे सपोज करते हैं कि हमें इन सारे डेटा को दिखाना एक चार्ट के रूप में, तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके के चार्ट्स नजर आएंगे। तो यहाँ से जिस तरीके का आप चार्ट चाहते हैं सिंपली उस पर क्लिक करेंगे और उस चार्ट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वो चार्ट बन के नजर आ जाएगा। अब इस चार्ट्स में आप जैसा डिजाइनिंग देना चाहते हैं वो सारे डिजाइन को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके के डिजाइन नजर आएंगे और यहाँ पे आपको परसेंटेज दिखाएगा कि किस डेटा का कितना परसेंट वो लिया हुआ है। अब नेक्स्ट आते हैं तो यहाँ पे ये हो गया पाई चार्ट। अगर पाई चार्ट आपको नहीं चाहिए, आप कॉलम चार्ट बनाना चाहते हैं तो यहाँ से हम कॉलम चार्ट को भी इंसर्ट करा सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारे डेटा जो है वो थ्री डी कॉलम में नजर आ रहे हैं और यहाँ पे माइनस का अलग डेटा आपको नजर आएगा, प्लस के लिए अलग है। तो इस तरीके से ये चीज़ हम दिखा सकते हैं। अगर आपको बार चार्ट चाहिए तो यहाँ से हम बार चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं और सारा जो है हमारे पास चार्ट के रूप में अपने डेटा को दिखा सकते हैं, जिससे कि किसी दूसरे पर्सन को डेटा समझने में आसानी होगी। तो ये हमारे हो गए चार्ट। अब नेक्स्ट ग्रुप में हम चलते हैं तो यहाँ पे अगला हमारे पास जो स्पार्क लाइन्स है, स्पार्क लाइन्स का यूज क्या होता है चलिए देखते हैं। तो पहले यहाँ पे हम एक स्पार्क लाइन के लिए अलग कॉलम इंसर्ट करा लेते हैं। यहाँ पे इस कॉलम में हम लिख लेते हैं स्पार्क लाइन। चलिए, अब जैसा कि मैंने अभी आपको एक चार्ट बना के दिखाया था, अब हम चाहते हैं कि जो भी हमारे पास डेटा है उसे हम एक सेल के अंदर में ही बना के दिखाएं। तो जैसे कि सपोज करते हैं यहाँ पे हमारे पास तीन मार्क्स है, तीनों मार्क्स को हम सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद हम चले जाएंगे स्पार्क लाइन में। स्पार्क लाइन में आपको तीन तरीके के चार्ट्स नजर आएंगे, तो बारी-बारी से हम तीनों को देख लेते हैं। सबसे पहले लाइन पे चलते हैं तो यहाँ पे जैसे कि मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे, एक डेटा रेंज, दूसरा होता है हमारे पास लोकेशन रेंज।
अब डेटा रेंज क्या होता है कि जिस डेटा को चार्ट के रूप में दिखाना है हम उस डेटा को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद उस डेटा को आप किस लोकेशन पे दिखाना चाहते हैं वो लोकेशन को क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे यहाँ पे एक लाइन ग्राफ जो है वो आपको बनी हुई नजर आएगी। अब इस लाइन को आप देखेंगे जैसे जैसे मैं डेटा के अंदर में चेंजेस करूंगा ये लाइन ग्राफ भी जो है वो चेंज हो जाएगी। आप देख रहे हैं वो लाइन जो है वो रोटेट होती चली जा रही है। यहाँ पे मैंने डेटा को और कम कर लिया तो वो लाइन जो है फिर से रोटेट हो गई। बीच वाले को हम पॉजिटिव में 80 बना लेते हैं तो आप देखेंगे कि बीच में उठ गया और नीचे का कम हो गया। तो इस तरीके से हम एक लाइन की मदद से अपने डेटा को दिखा सकते हैं और यहाँ पे हमारे सारे डेटा जो है अलग-अलग लाइन के रूप में आपको नजर आ रही है। अब सपोज करते हैं कि यही सारे चार्ट्स को हमें लाइन नहीं कॉलम के रूप में बनाना है, तो इसे हम सेलेक्ट करेंगे और वापस से इंसर्ट में जाके लाइन की जगह पे कॉलम क्लिक करेंगे। फिर से हमें पूछ रहा है डेटा रेंज हमें क्या रखना है, तो हम इन सारे डेटा को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद में हम यहाँ से ओके करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये सारे अब आपको कॉलम के रूप में नजर आएंगे। अब जिसका जितना हाईएस्ट मार्क्स है उस तरीके से ये दिखा रहा है कॉलम में। अब जैसे ही हम फर्स्ट वाले को चेंज करते हैं और फर्स्ट को 100 बनाएंगे तो आप देखेंगे कि फर्स्ट कॉलम जो है वो हाईएस्ट हो गया, सेकंड लोएस्ट हो गया। तो इस तरीके से डेटा को आप चेंज कर सकते हैं और चेंज करने के बाद जो आप रखना चाहें वो सारा कुछ कर सकते हैं। अब इसी के साथ हमें स्पार्कलाइन में कॉलम भी नहीं चाहिए, हम विन एंड लॉस देखना चाहते हैं, यानी कि आप डेटा में देखना चाहते हैं कि कहाँ पे आपका डेटा लॉस है, कहाँ पे विन है, मतलब एक तरीके से कि कहाँ पे हाईएस्ट वैल्यू है, कहाँ लोएस्ट वैल्यू है। तो वो सारा विन एंड लॉस पे करेंगे तो यहाँ पे आपको दो कलर में नजर आएगा। जैसे कि हम डेटा को सेलेक्ट करते हैं तो जितने हमारे पॉजिटिव पार्ट है वो सारे आपको ब्लू कलर से दिखाएंगे और जो निगेटिव है वो रेड रहेगा। जैसे ही ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जहां जहां हमारे निगेटिव वो सारे रेड हैं। अब बीच में हम कोई चेंजेस करके यहाँ भी निगेटिव करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ का कलर ऑटोमेटिक रेड हो गया, जिससे आप पता कर सकते हैं कि कहाँ पे आपका जो डेटा है वो पॉजिटिव है, कहाँ पे निगेटिव डेटा है, कहाँ लॉस हो रहा है। ये सारा काम आप स्पार्कलाइन की मदद से आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम आते हैं तो यहाँ पे आपको दिखेगा Slicer. Slicer जो होते हैं ये डेटा को फिल्टर करने में आसानी होती है। जैसे सपोज करते हैं कि यहाँ पे हम इस से, सेल को सेलेक्ट करते हैं और वापस से Slicer में जाते हैं और Slicer में जाने के बाद आपको नजर आ रहा है हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, टोटल और स्पार्कलाइन। हम केवल हिंदी को सेलेक्ट करेंगे और ओके कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिंदी के लिए हमारे पास ये एक डेटा आ गया। अब हिंदी में हम जिस नंबर पे क्लिक करेंगे हमारे पास बस वही डेटा दिखाएगा, यानी कि यहाँ से हम अपने डेटा को आसानी से फिल्टर करके जो डेटा हमें ढूंढना है उस डेटा को आसानी से हम ढूंढ सकते हैं। आप देख रहे हैं कि अगर मैं हिंदी में 15 मार्क्स वाले को देखना चाहता हूँ तो ये हिंदी में जिसका 15 है उन सारे को दिखाएगा। अब सपोज करते हैं इससे पहले हम चेंज कर लेते हैं।
हमने जो है यहाँ पे दो तीन डेटा को पहले सेम बना लेते हैं, इसे भी हम 15 कर लेते हैं, हम्म, इसे हम 100 बना लेते हैं। दो तीन डेटा हमारे पास सेम रहेगा तो हमें समझने में आसानी होगी। चलिए, तो यहाँ पे हमने ये चीज जो है वो बना लिया। तो आप देखेंगे कि जैसे ही मैंने डेटा में चेंजेस किया यहाँ भी चेंजेस हो गया और हमारे पास जो यूनिक डेटा है बस वही आपको नजर आएगी। यानी कि दो बार हमारे पास 100 था तो यहाँ पे आपको एक बार ही नजर आएगा। हमारे पास 24 भी दो बार है तो एक बार नजर आ रहा है, 15 दो बार हमने लिखा है तो एक बार नजर आ रहा है। अब हमें जिस मार्क्स को देखना है सिंपली हम उस पर क्लिक करेंगे और आप देखेंगे कि डेटा में बस वही नंबर हमको शो करेगा, बाकी सारे को वो यहाँ से रिमूव कर देगा। तो इस तरीके से इसका यूज करके हम अपने डेटा को आसानी से फिल्टर कर सकते हैं। और यहाँ पे आपके पास अगर हजारों डेटा है और उसमें से किसी पार्टिकुलर को देखना है तो आप इसकी मदद से आसानी से वो काम देख सकते हैं। साथ ही अगर आपको टाइमलाइन के रूप में देखना है तो वो सारा आप टाइमलाइन के रूप में भी यहाँ से देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो है excel में हम Insert Tab का यूज करते हैं। अभी आने वाले वीडियो में हम और भी तरीके का यूज देखेंगे। अभी मैं सिंपली आपको सारे टूल्स का Introduction बता रहा हूँ। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि अभी हमारा जो है वो Introduction चल रहा है और Introduction में हम सारे टूल्स का Introduction देख रहे हैं। इन सारे टूल्स को अगर आप डीपली पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट करें जी, और जो जो टूल्स आप डीपली में पढ़ना चाहते हैं उसके लिए आप मुझे कमेंट करके बता दें, मैं उस पर आपको वीडियो बनाकर दिखाऊंगा। और साथ ही अभी excel में हम अलग-अलग डेटा को देखेंगे, रिपोर्ट कार्ड बनाना सीखेंगे, तो जो जो काम करना सीखेंगे उसके साथ में हम सारे टूल्स को फिर से एक एक बार यूज़ करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। I hope कि आपको इंसर्ट और पेज लेआउट दोनों समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो के अंदर में हम फार्मूला देखने वाले हैं और यहाँ ये हमारा वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, किसमें, क्योंकि इसमें हम बहुत सारे फार्मूला को देखेंगे और हो सकता है कि आप उसमें फार्मूला का यूज़ करना भी सीखें। और नेक्स्ट जो Introduction पार्ट रहेगा उसमें हम बाकी के बचे हुए टूल्स को भी देख लेंगे और इससे हमारा excel का Introduction पार्ट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। Introduction कंप्लीट होने के बाद फिर excel के अंदर में जो जो काम हम कर सकते हैं उस सारे काम को करना हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम रिपोर्ट कार्ड जनरेट करते हैं, किस तरीके से डेटा एंट्री करते हैं, किस तरीके से डेटा एनालिसिस करते हैं, ये सारा हम सेपरेट अलग-अलग वीडियो में देखते जाएंगे। तो तब तक के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। जय हिंद दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।